Madhya Pradesh की आर्थिक राजधानी INDORE में कोरोना महामारी तेजी से अपना पैर पसार रही है। वहीं कोरोना के बढ़ते प्रकोप को रोकने के लिए क्राइसिस मैनेजमेंट की बैठक में होलिका दहन के दिन लॉकडाउन और उसके अगले दिन लॉकडाउन जैसी सख्ती का फैसला किया है। लेकिन इस फैसले के खिलाफ विपक्ष कांग्रेस ही नहीं बल्कि भाजपा नेताओं ने मोर्चा खोल दिया है। भाजपा राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय ने ट्वीट कर होलिका दहन और रोकने के फैसले को अनुचित बताते हुए जिला प्रशासन से एक बार फिर पुनः विचार करने की बात कही है।
रंगों के त्योहार होली पर कोरोना का ग्रहण, जिला प्रशासन का होली पर लॉकडाउन का फैसला। कांग्रेस भाजपा नेताओं ने फैसले पर उठाए सवाल, शासन प्रशासन का आदेश बना अब गले की फांस। जी हां, रंगों के त्योहार पर लॉकडाउन का फैसला अब जिला प्रशासन ही नहीं बल्कि शिवराज सरकार के लिए मुसीबत बन गया है। शासन प्रशासन ने होली पर लॉकडाउन का फैसला भी ऐसे शहर में लगाया जो रंगों के त्योहार को धूमधाम और हर्षोल्लास के साथ मनाने के लिए दुनिया भर में जाना जाता है। हालांकि पिछले साल भी कोरोना महामारी के कारण रंग पंचमी की गैर को रद्द कर दिया गया था, लेकिन इस साल तो जिला प्रशासन की सख्ती की हद तब हो गई जब उन्होंने धुलेंडी पर भी लॉकडाउन जैसी सख्ती दिखाने का आदेश जारी कर दिया। धुलेंडी पर वैसे तो ज्यादा होली नहीं खेली जाती है, लेकिन सूतक वाले परिवारों के घर इस दिन परिजन और समाज के लोग रंग डालने जाते हैं ताकि परिवार का सूतक खत्म हो और वो भी तीज त्योहार मनाए। लेकिन प्रशासन के सख्त आदेश ने न सिर्फ सूतक वाले परिवारों की चिंता बढ़ा दी है, बल्कि एक बार फिर रंगों के त्योहार को बेरंग बना दिया है। हालांकि जिला प्रशासन के इस फैसले के खिलाफ न सिर्फ कांग्रेस विधायक संजय शुक्ला ने नाराजगी जाहिर की है, बल्कि भाजपा राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय ने भी ट्वीट कर जिला प्रशासन के फैसले को बेहद आपत्तिजनक बताया है। कैलाश विजयवर्गीय ने जिला प्रशासन से आग्रह किया है कि प्रशासन फैसले पर पुनः विचार करे ताकि जनता की धार्मिक भावनाओं के साथ खिलवाड़ ना हो। वहीं संजय शुक्ला सहित कांग्रेस नेता जिला प्रशासन के इस फैसले के खिलाफ कलेक्टर से मुलाकात की और एक बार फिर पुनर्विचार करने की अपील की। वहीं शहर की मातृशक्तियों ने भी जिला प्रशासन के इस कड़े फैसले की निंदा की है।
जब तक कलर नहीं डलेगा जब तक हमारे काम आगे कहाँ से बढ़ेंगे। हम कहीं जा भी नहीं सकते, तो हमारे घर जैसे मौत हो गई है तो रंग डालने हमारे परिवार आएगा तो वो कैसे आगे आ सकता है। ये गलत है, देना चाहिए छूट तो।
हमारे घर पर होली मनाना ज़रूरी है क्योंकि हमारे ससुर जी का देहांत हो गया था, तो अब कोई भी हम जैसे सब मेहमान आएंगे, क्योंकि रंग नहीं डलेगा तो हमारे घर कोई भी कार्यक्रम नहीं हो सकता, जैसे शादी ब्याह, कोई गणगौर, कोई भी धार्मिक त्यौहार नहीं हो सकता है, इसलिए होली का कलर डालना ज़रूरी होता है। अब हमारे ये कलेक्टर ये शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री जी का यह निर्णय गलत है, क्योंकि हमारे घर पर तो मेहमान आएंगे और यह जिनके घर पर ऐसा कार्यक्रम हुआ है उनके लिए तो आदेश देना ही चाहिए था।
हाँ, धर्म काम है वो तो सभी जाते हैं, मौत मैयत में भी जाएंगे, रंग डालने भी जाएंगे, तो ये तो गलत है ना, काम जब ही होंगे होली के पहले।
जब तक कलर नहीं डलेगा जब।
पिछली बार तो थोड़ा बहुत अच्छा हो गया था, लेकिन इस बार तो पहले ही तो कर्जा है, ऊपर से ये होली का जितना भी रंग वंग खरीदा है तो प्रतिबंध लगा दिया है जो सरकार ने, तो उसकी वजह से धंधा पूरी तरीके से एक तरीके से चौपट हो गया है, लगभग ना के बराबर है, लगभग ना के बराबर है। और इस बार जो कलर है ये, जैसे अगर सरकार ने जो प्रतिबंध लगाया है इसके ऊपर अगले साल जैसा माल रख भी लेंगे तो अगले साल ये शाइनिंग है वैसा नहीं रह पाएगा, सब ख़राब हो जाएगा और धंधे का पानी लगभग ना के बराबर है। और जो भी प्रतिबंध लगा वो बस लोग अपने घर में ही होली खेले, जैसे सरकार का आदेश है, सरकार का नियम जो है कि मेरा घर मेरी होली, मेरी होली मेरा घर, तो घर में ही रह के सुरक्षापूर्वक होली खेलें, अपने घर में खेलें, मतलब बाहर आना जाना या सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए ही वो काम करें।
कल जो क्राइसिस कमेटी की मीटिंग हुई है, ये सिर्फ अफसर लोग और जो भारतीय जनता पार्टी के नेता और जो पूर्व विधायक या उनके जो नेता हैं, या नेता है, वो लोग क्राइसिस कमेटी की मीटिंग के अंदर है। परंतु इंदौर के जो जनप्रतिनिधि हैं उन लोगों का अपमान किया जा रहा है, ना उनको इस कमेटी में बुलाया जा रहा है, ना उनसे कोई निर्णय लिया जा रहा है। हम भी विधानसभा एक के विधायक होने में जनप्रतिनिधि होंगे, विशाल पटेल जी भी जनप्रतिनिधि है, जीतू पटवारी जी भी हैं, इंदौर शहर कांग्रेस अध्यक्ष भी हैं, और जो वरिष्ठ लोग हैं उनको नहीं बुलाया जा रहा है। परंतु भारतीय जनता पार्टी के कुछ लोग मिलकर ही आपस में निर्णय लेके ये कर रहे हैं। तो इस निर्णय लेने की जरूरत ही क्या है? आप निर्णय लेना ही है तो भारतीय जनता पार्टी कार्यालय जाके बैठ के निर्णय लें। ये नाम क्यों लिया जा रहा है? क्राइसिस कमेटी की मीटिंग हो रही है, इस कमेटी के नाम से सिर्फ बदनाम किया जा रहा है। इस कमेटी के अंदर जो कमेटी के लोग हैं उनको नहीं बुलाया जा रहा, ये खुद ही निर्णय लिए जा रहे हैं, उसका हम विरोध करते हैं। तो आदरणीय मुख्यमंत्री जी इंदौर आते हैं या कहीं भी घूमने फिरने आते हैं, एक घंटे के लिए आते हैं, सिर्फ गोला बनाने के लिए आते हैं और उनके लिए कोई फैसला नहीं लिया जाता। वहाँ हजारों लोगों को 56 दुकान में भीड़ इकट्ठी की जाती है और वो सेल्फी फोटो खिंचवाते हैं। तो उनके लिए ये कोरोना महामारी नहीं हो रही है और आम जनता के लिए हो रही है। जो गरीब परिवार के लोग हैं, जो बेचारे रोजी रोटी के लिए थोड़ा गुलाल बेचते हैं, कोई पिचकारी बेचता है, कोई गुलाल बेचता है, कोई रंग बेचता है, और उनका रोजगार छीना जा रहा है। तो होली मनाना तो बंगाल जाए तो बंगाल में वहाँ कोरोना नहीं है, असम में चुनाव वहाँ कोरोना नहीं है, पर इंदौर में ही सिर्फ कोरोना है। पूरे प्रदेश के अंदर ऐसे निर्णय नहीं ले जा रहे, परंतु इंदौर में जो निर्णय जा रहा है उसका हम विरोध करते हैं। आदरणीय भारतीय जनता पार्टी के लोग भी इसका विरोध कर रहे हैं। आदरणीय उमेश शर्मा जी ने कल उनका विरोध किया है, हम लोग विरोध कर रहे हैं कि आम जनता से जुड़ा त्यौहार है, ये बहुत बड़ा त्यौहार मनाया जाता है, इसका हम विरोध करते हैं। कल हम होली के दिन हर जगह जाएंगे और रंग डालने जाएंगे, क्योंकि हमको रंग डालने जाना है, समाज के लोगों को रंग डालने जाना है, रिश्तेदारों को रंग डालने जाना है, और जो वरिष्ठ लोग हैं उनके घर रंग डालने जाएंगे और हम माणंगा में होली मनाएंगे। जो कार्रवाई करना हम उसके लिए मंजूर है। इसके पहले भी भारतीय जनता पार्टी के पूर्व विधायक ने कोरोना के लिए हजारों लोग इकट्ठा करके कोरोना महामारी बढ़ाई थी इंदौर शहर में, परंतु उसकी कार्रवाई आज तक नहीं हुई।
वहीं ज्योतिषाचार्य पंडित रामचंद्र शुक्ल ने भी जिला प्रशासन के आदेश को अनुचित बताया है। रामचंद्र शुक्ला का कहना है कि भारतीय संस्कृति में रूढ़ी और परंपराओं का खास महत्व होता है। उन परंपराओं को तोड़ना धर्मशास्त्रों के अनुसार ठीक नहीं है।
भारतीय संस्कृति में रूढ़ी और परंपराओं का विशेष महत्व है। जो हमारी परंपरा है उन परंपराओं को तोड़ना उचित नहीं है, धर्मशास्त्रों के हिसाब से ठीक नहीं है। यदि किसी व्यक्ति के परिवार में कोई गमी हो जाती है तो जिस दिन होली का रंग डालता है उस दिन से वह जो है शुद्ध हो जाता है। इसलिए जिस परिवार में गमी हो गई है उसके परिजन उनके परिवारजनों के ऊपर जो है होली का रंग जो है डालते हैं, वह शुद्धता और पवित्रता का प्रतीक माना जाता है। इसलिए इस कार्य को जो है संपन्न होने देना चाहिए।
हालांकि कलेक्टर मनीष सिंह ने सभी नेताओं को कोरोना महामारी के बढ़ते प्रकोप और व्यवस्थाओं को लेकर समझाइश देकर रवाना कर दिया। कलेक्टर ने मीडिया से चर्चा करते हुए बताया कि जिला प्रशासन ने अपने आदेश में कोई बदलाव नहीं किया है। शहर हित में सभी प्रतिबंध जारी रहेंगे।
उन सबको देख के आगे स्थिति और ख़राब ना हो और लॉकडाउन की स्थिति में ना जाए, उसलिए ये सब चीज़ें ली गई हैं। होलिका दहन पे प्रतिबंध लगाया गया है, सोच समझ के लगाया गया है, शहर के स्वास्थ्य के हित में लगाया गया है। धुलेंडी वाले दिन लोग ना जाएं निकलें बाहर, उस पर भी रोक लगाई गई है। और ये ज़रूर है कर्फ्यू नहीं लगा है, अभी भी रात में 10 बजे या 9 बजे कर्फ्यू नहीं लगता है, किंतु यह अवश्य है कि अनावश्यक रूप से कोई जाएगा तो टोका टाकी होगी, और अगर लगेगा कि अनावश्यक रूप से शहर में घूम रहा है तो कार्रवाई भी होगी उसके खिलाफ। इसी प्रकार से धुलंडी वाले दिन भी कर्फ्यू नहीं रहेगा, अनावश्यक मूवमेंट को टोका टाकी होगी, पर जेन्युइन कोई जा रहा है कहीं पे तो उसकी टोका टाकी नहीं होगी, उसमें उसको जस्टिफाई कर सकेगा पुलिस को तो उसको दिक्कत नहीं आएगी। तो ये सब जो चीज़ें हो रही हैं ये शहर हित में हो रही हैं। सभी धर्मों में एक समान कार्रवाई है। आज से सभी धर्मस्थलों को बंद कर दिया गया है और सभी जगह समझाइश भी दी गई। जो पहला दिन था जो कि समझाइश भी दी गई, चर्चा भी की सभी धर्म गुरुओं से हम लोगों ने कि वो इसमें अपने धर्म के सदस्यों को समझाएं, और लोग सभी लोग समझा भी रहे हैं। तो जो भी कार्रवाई हो रही है शहर हित में हो रही है। ऐसे में कोई एक मांग करना कि ये चीज़ अलाउ की जाए वो चीज़ ना की जाए, ये सही नहीं है। देखिए, जो निर्णय लिया गया है वो जो हॉस्पिटल कैपेसिटी है, कोविड संक्रमण की जो पॉजिटिविटी रेट है और जिस प्रकार से पेशेंट्स आ रहे हैं, न केवल इंदौर के या बल्कि इंदौर संभाग, उज्जैन संभाग, भोपाल संभाग, ग्वालियर संभाग के इंदौर के अस्पतालों में, इन सब को देख करके चीज़ें निर्णय ली जाती हैं। इन परिस्थितियों में जो रेस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं, कल जो आदेश हुआ है वो शहर के नागरिकों के स्वास्थ्य के हित को देखते हुए किया गया है। अस्पतालों की कैपेसिटी एक्सीड ना कर जाए इंदौर के पेशेंट से या बाहर जो आने वाले पेशेंट हैं जिनकी संख्या बढ़ रही है दिन पर दिन, अभी 10% हो गए हैं अस्पताल में बाहर के पेशेंट्स, ग्रेजुअली ये संख्या बढ़ेगी। जो ट्रेंड पहले हम लोगों ने देखा है, पिछले दो जो एक पीक आई है उसमें देखा गया है, अगले आने वाले 7 से 10 दिन में बाहर की पेशेंट की संख्या 30% से ज़्यादा रहनी है इंदौर के अस्पतालों में। ऐसी परिस्थितियों में इंदौर के पेशेंट्स को, नागरिकों को तकलीफ न हो, तो संख्या भी कम करनी ज़रूरी है। इन रेस्ट्रिक्शंस को लगाने का तात्पर्य यह है कि किसी भी स्थिति में लॉकडाउन से शहर को बचाना है और बिल्कुल सरकार की मंशा यह है कि लॉकडाउन में शहर को नहीं ले जाना है। अगर लॉकडाउन से बचाना है शहर को और अस्पतालों की कैपेसिटी को भी देखना है तो फर्दर रेस्ट्रिक्शंस रिक्वायर्ड थे, जिसमें कि इकोनॉमिक एक्टिविटी और इंडस्ट्रियल एक्टिविटी को बगैर सफ़र किए हम कैसे कोरोना कम कर सकते हैं, वो उपाय सब कल किए गए हैं। आपस के सामंजस्य से और सभी के साथ में रह करके ही ये लड़ाई लड़ी जा सकती है, उसके तहत पूरी कार्रवाइयाँ हो रही हैं। और अभी जो ऑर्डर हुए हैं अभी वो स्टैंड रहेगा बिल्कुल, होलिका दहन नहीं होगी बिल्कुल। और धुलेंडी वाले दिन भी हम लोग वो अनावश्यक आवाजाही पर टोका-टाकी करेंगे। और जो बाकी त्यौहार शब्बे रात वगैरह में भी स्ट्रिक्टली हमने बात की सब जगह कोई भी लोग नहीं निकलेंगे उसमें। सभी धर्मस्थल आज से बंद होना शुरू हो गए हैं, हो ही गए हैं लगभग। एक आध दो जगह इश्यूज आए थे वो भी समझाइश दे दी है। तो जो भी सख्ती की जा रही है शहर हित में की जा रही है।
हालांकि होली के त्योहार को बिगाड़ने का ये पहला मौका नहीं है। इसके पहले भी पिछले साल प्रशासन ने समय के पहले रात 10 बजे होलिका दहन करवा दिया था, जिसके खिलाफ हिंदू संगठनों ने प्रशासन के खिलाफ अपनी नाराजगी जताई थी। फिलहाल देखना होगा कि भाजपा और कांग्रेस के विरोध के बाद जिला प्रशासन अपना फैसला बदलता है या फिर इस साल भी रंगों का त्योहार कोरोना की भेंट चढ़ जाएगा। इंदौर से जितेंद्र चौहान की रिपोर्ट।